अभी आप लोग यही सोच रहे होंगे न कि आखिर किसने इन बे जुमान बे गुनाहों को इतनी बेहरहमी से मारा है आप लोग चिंता मत कीजिए क्योंकि ये घटना इस देश में नॉर्मल है और ये हर साल किया जाता है मैं इसी को अपने कैमरे में क्याद करने पहुंच गया मद हूनी से नेपाल आप सब एक गूर्मरिंग दोस्तों अभी मैं हूं नेपाल में और मैं नेपाल में खास करके इसलिए आया हूं ताकि मैं यहां का दुर्गा पुजा देख पाऊं आज है नौमी दिन मतलब आज लाश्ट पूजा होगा और क्या अपको भरशाण ही हो रहा है एक सकंद ना अको बतना सा कि मैं नेपाल में हूँ यह नहीं हूं तो कि बिहार ने तो सराब बंढ़ थे है न थो कि यह दुकान वो मेरे नानाजी का दुकान है और हम लोग अभी नेपाल नहीं ही है और आज मुंध पिल खूप लेकिन हम लोग बस यहांपे एक दिन के लिए रुके हुए हैं और उसके बाँAF हम जायेंगे यहां से थोरी दूर पड़ती है करीब 12 किलो मिएक का सबसमें है कंकाली मंदिर जहांपे महीशो की बलीर दी जाती है महीशो की पी जाती है हंसका दिया जाता है और बक्रिया जिसको बोलते हैं चागर उसका तो दिया ही जाता है तो हम लोग वो देखने के जाएंगे खासके तो उसी किल हम यहां पर आएंगे पता नहीं बिहार में कब खुलेगी और यह सब मिलेंगे हमारे जो कुछ प्य कर लोगा उनको पीने के लिए सब्सक्राइब करने से कितनी ज्यादा नुकसान हुआ है मतलब कितना कम टैक्स मिला है उसके बाब भी बिहार सगार को लगता कि वो बिहार को सुधार देगा तो एक बार बस आप सब्सक्राइब कर लिए जोड सके हो जोड से यही घर में नानी जी का भी फिलाल में और यहां पर यह कुट्टा है यह कुट्टा मतलब क्या बोल इसको एक कुट्टा बहुत पहले से हमारे यहां पर जब बच्चा था दो-तीन मेहां तभी इसको लाए गया था अरब तो यह बुड़ा हो गया दो पांशाल का हो गया काली इसका नाम कॉट्टा है यह काले यह काले और बच्चा काले रहिक क् है आज के दूसे करहाक सते हैं गर के अदर चलते हैं और मिलाते हैं आपके अपने ऊबिली से कुछ और सा दस्टी और किए हमारी नानी टी नानी कुछ कोभी तुह हमारा एम उइल में युद्वह कर टी हो का खफ टी कर ऐसी तब काथ को राख रहा जिए है तू की करिशी है मि does एकचे तो रिची आए कथी देने मसलहा ला है और अधा कि कुण खास बात अ यह खास बात है क수 आलिये यह माशूक खोवाधको मेला देखा जो कर दो लोग इसको बोलते हैं और ये नेपाल ग्राष्ट्री हथियार है और इसको हमारे भारत में गोरिखा और वही लोग इसको बोलते हैं पहले गोर्षार एरेजिमेंट नेपाल का ही वा करता था जो लोग खुकरी को स्वाल करते हैं ये हैं मेरे बरे मामा जी जनके साथ मैं जा रहा हूं नेपाल के सब्तरी जिला में भारता नामवा के एक स्थान पर जहां पर कंकालीनी माता का मंदिर है और वहीं पर बली परदान दिया जा रहा है और इस पूल के नीचे से बहते हैं कोसी नदी जो की बिहार में जाकर मिलती है अभी हम पहुंच चुके हैं मंदिर के बाहर और यहां सिले के मंदिर तक जहां पर बली दी जाती है वहां तक केवल महीसों की बली देखन परिशनी के लिए लोग ना जाने कहां कहां पर चड़े होते चाहे हो मंदीर हो या फिर कोई पेर हो बली देने से पहले महीस को एक नंबर दिया जाता है जैसे कि 59-51 बाबान एक दो कुछ भी और उसको इस स्थान पर लाया जाता है जब तक उसका नंबर नहीं आ जाता हो नं अगर ये परंपरा बहुत पुरान ही है जिस कारण से यहां पर बंद नहीं हुई अभी तक ये देखे लोग कहां कहां पर चड़े हुए महीस की बली देखने महीस के बली देने के बाद उनके परिजनों द्वारा खून हात में उठाकर कंकालनी माता को चड़ाया जाता है बली जो दी जाती है इसका तलवाल करीब 15-20 के जी का होता है इसके कारण से बली देने वाले पंडी जी बहुत जल्दी ठak जाते हैं उसके बदले में दूसरा पंडी जाते हैं बली देने के लिए जो कि पहले से तियार होते हैं और पुजा पाद करने के बाद ही ओ लोग बिल्कुल भी नहीं है चुकि एक महीस बहुत भाड़ी होती है तो उसके लिए यहाँ पर पलस्तर करके एक रास्ता बनाये गया है जो कि उचाइक होते हुए बाहर के तरफ जाता है वो जो लड़का जहाँ पर खरा उसी के नीचे बली दी जाती है जहां तक मेरा पहुंचना असंबब था और यहाँ भी इतने जादा है मानों कि किसी इस्टीडियम में आया हुआ हो मेरी सबसे ज़्यदा हालत तब खराब हुई जब मैं बाहर निकलने लगा और मेरे हर एक दूसरे कदम पर कोई ना कोई महीस की बली दिया हुआ बोड़ी पड़ा हुआ था अगर कहीं बीवेक तुम खो जाना तो आना गारी के पास गारी के पास तो आ गया है मामा जी अब यहां पर मैं नहीं मामा जी खो गया है अब ख्यार अब तक मामा जी हम लोग को नहीं मिले हैं तो हम आया है इनके पास चटवड़ी बनाने के लिए जो की इसको बोजा भी बोलते हैं आप लोग को आज की प्लोग कैसी लगी मुझे जरूर पताईएगा और मेरा इंटेंशन किसी के भावना को ठेस पुसाना बिल्कुल भी नहीं है और यह जो प्रमपरा चल रही हम इसको बदल तो नहीं सकते हैं मगर सूज बदल सकते हैं लेकिन हम लोग नीचर के साथ कोई खिलवाट नहीं कर सकते हैं जो चीज चलते आज इसको चलाना चाहिए क्योंकि यह प्रवजों की प्रमपरा है मेरा इसमें कोई ईपिनियन और कोई राही मेरा खुद का नहीं है और यह है मेरी छोड़ी बहन बगल में दिखाते हैं आपको लाटो लाटो देखें नए की को रही छी ए कि कुछ ने कुछ नहीं कारी छी कहील है करें बाइब करें बाइब करें गुद नेट इस अगले ब्लोग में पर अगले ब्लोग में पर इस ब्लोग में तब तक लिए टेक कियर मख्याल रखिए बाइब